क्या दोस्तों आप भी winzo app में यूपीआई और बैंक के जरिए पैसे विड्रॉल करना चाहते हो? क्या आपको नहीं पता कि winzo app में यूपीआई और बैंक के जरिए पैसे कैसे विड्रॉल किए जाते हैं? तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप कैसे यूपीआई और बैंक के जरिए winzo app से पैसे विड्रॉल कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों winzo app से यूपीआई और बैंक के जरिए पैसे विड्रॉल करने के लिए सबसे पहले आपको अपना winzo app ओपन करना पड़ेगा। तो ये रहा winzo app, इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। winzo app के ऊपर क्लिक कर देने के बाद अभी हमारा winzo app ओपन हो चुका है और हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ चुका है। अभी दोस्तों आप जो भी पैसा विन करते हो वो सारा का सारा पैसा आपके वॉलेट में चला जाता है। तो आपको सिंपल से अपने वॉलेट के ऊपर क्लिक करना है। तो ये रहा वॉलेट, इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। वॉलेट के ऊपर क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर आपको विनिंग में जो भी अमाउंट दिखाई दे रहा है ये सारा का सारा मैंने विन किया हुआ अमाउंट है winzo app में। तो दोस्तों अभी इस पैसे को विड्रॉल करने के लिए आपके सामने यहाँ पर आगे विड्रॉल का एक ऑप्शन आएगा। तो आपको सिंपल से विड्रॉल के ऊपर क्लिक करना है। विड्रॉल के ऊपर क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर मेरा यूपीआई और पेटीएम और बैंक का ऑप्शन दिखा रहा है। और दोस्तों अगर आपने नया अकाउंट क्रिएट किया होगा तो आपके सामने यहाँ सिर्फ पेटीएम का ऑप्शन दिखाएगा। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है चलिए पहले ये जान लेते हैं। तो दोस्तों आपको यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पर ऊपर आपका एक प्रोफाइल फोटो दिखेगा, आपको प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना है। प्रोफाइल के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपको यहाँ पर थ्री डॉट्स नजर आएंगे। तो आपको सिंपल से थ्री डॉट्स के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर बीच में एडिट प्रोफाइल का एक ऑप्शन दिखाई देगा, इस पे क्लिक करना है। एडिट प्रोफाइल के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद आपकी यहाँ पर प्रोफाइल ओपन हो जाएगी winzo app में। और दोस्तों आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा ईमेल आईडी का। तो दोस्तों जब हम नया अकाउंट बनाते हैं तब हमारी ईमेल आईडी हमको यहाँ पर डालनी पड़ती है, तभी हमारा यूपीआई आईडी का और बैंक अकाउंट का ऑप्शन ओपन होता है विड्रॉल के इधर। तो आपको सिंपल से यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी डालनी है और नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर सेव प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना है। सेव प्रोफाइल के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपकी ईमेल आईडी यहाँ पर ऐड हो जाएगी। ईमेल आईडी ऐड होने के बाद आपको यहाँ से बैक आना है और एक बार बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद दोस्तों अभी आपको फिर से विड्रॉल के ऊपर क्लिक करना है। विड्रॉल के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपका यहाँ पर यूपीआई आईडी और बैंक अकाउंट का ऑप्शन ओपन हो जाएगा और आपको सिंपल से यहाँ पर अपनी यूपीआई आईडी लिंक कर लेना है। और दोस्तों अगर आप बैंक ट्रांसफर करना चाहते हैं अपने पैसे तो आपको सिंपल से यहाँ पर बैंक ट्रांसफर का जो ऑप्शन उसके आगे लिंक का ऑप्शन इस पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपनी बैंक की डिटेल डालनी है और अपना बैंक अकाउंट ऐड कर लेना है। और दोस्तों अभी मैं आपको बताता हूँ कि अभी आप पैसे कैसे विड्रॉल करेंगे। तो आपको यहाँ पर ऊपर एंटर अमाउंट का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आप जितना भी अमाउंट विड्रॉल करना चाहते हैं उतना अमाउंट आपको यहाँ पर डालना है। अभी समझो मैं पचास रुपए विड्रॉल करना चाहता हूँ तो पचास रुपए डाल दूंगा। पचास रुपए डालने के बाद अगर मैं पेटीएम में अपने पैसे विड्रॉल करना चाहता हूँ तो पेटीएम के ऊपर क्लिक कर दूंगा। अगर मैं यूपीआई के जरिए अपने पैसे विड्रॉल करना चाहता हूँ तो फिर से यूपीआई के ऊपर क्लिक कर दूंगा। अगर मैं बैंक के जरिए पैसे विड्रॉल करना चाहता हूँ तो सबसे पहले मुझे यहाँ पर मेरी बैंक ऐड करनी पड़ेगी। बैंक ऐड करने के बाद यहाँ पर बैंक सिलेक्ट करने का भी ऑप्शन आ जाएगा। तो दोस्तों मैं बैंक को सिलेक्ट करके मेरे बैंक में भी पैसे विड्रॉल कर सकता हूँ। फिलहाल मैं यहाँ पर यूपीआई के जरिए पैसे विड्रॉल करना चाहता हूँ तो यूपीआई के ऊपर क्लिक कर दूंगा और नीचे विड्रॉल नाउ का जो ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। विड्रॉल नाउ के ऊपर क्लिक कर देने के बाद फिर से विड्रॉल का ऑप्शन आएगा, इस पे क्लिक कर दूंगा।
उसके बाद दोस्तों थोड़ी सी ये लोडिंग लेगा तो आपको थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा। तो अभी इसकी लोडिंग खत्म हो चुकी है और हमारा पैसा यहाँ से कट हो चुका है। दोस्तों कुछ वक्त लगता है इसको अपने बैंक में आने के लिए, कभी-कभी तुरंत आ जाता है, तो आपको थोड़ा वेट करना है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी मेरा पैसा यहाँ से कट चुका है। और दोस्तों आप लोग यहाँ पर ऊपर देख सकते हैं अभी मेरे गूगल पे में मैंने जो पैसा विड्रॉल किया था उसका पांच परसेंट कट करके पैसा आ चुका है। तो दोस्तों इस तरह से आप winzo app से यूपीआई में या फिर बैंक में पैसे विड्रॉल कर सकते हो।